Sou का क्या मतलब होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Sou के कई अलग-अलग मतलब निकल सकते हैं, अलग-अलग भाषाओं में इसका अलग-अलग मतलब होता है। अगर French की बात करें तो French में sou is a noun that means a small coin और a monetary unit of currency that was used in France in the past, however it is no longer in circulation. यानी कि फ्रांस में जो बहुत छोटी एक कॉइन होता था, एक सिक्का होता था, जैसे भारत में पैसे होते थे या आना होता था, वैसे ही एक French मुद्रा होती थी, मुद्रा की यूनिट होती थी, करेंसी होती थी, जिसे आजकल यूज़ नहीं किया जाता है। इसके अलावा जब हम बात करें पोर्चुगीज़ की, तो पोर्चुगीज़ भाषा में जो Sou is the first person singular conjugation of the verb ser which means to be. It translates to I am in English, यानी कि English में इसका मतलब होता है I am. For example N sou estudante का मतलब होता है I am a student, यानी कि इस तरीके से इसका इस्तेमाल पोर्चुगीज़ में किया जाता है। इसके अलावा जापानीज़ में Sou जो है वो इस तरीके से लिखा जाता है जैसे आपकी स्क्रीन पर आ रहा है, और ये एक एडवर्ब होता है that means yes और that's right, यानी कि it is often use as a confirmation और एग्रीमेंट इन अ कन्वर्सेशन, यानी कि किसी बातचीत में हाँ कहने के लिए या आपने सही कहा या ये सही है ये कहने के लिए Sou का इस्तेमाल किया जाता है। English में इसका स्लैंग की तरह इस्तेमाल किया जाता है। In some English slang context sou can be used to refer a small amount of money और कॉइन, यानी कि बहुत कम पैसे के लिए या थोड़ा धन के लिए English में इसका स्लैंग के रूप में इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन इसका इस्तेमाल बहुत कम होता है, रेयरली होता है। तो थोड़े से पैसे को, या जैसे हम कहें कि बिल्कुल कुछ सिक्के हैं या एक दो पैसे हैं, कुछ पैसे हैं, उनके लिए भी English में स्लैंग के रूप में Sou का इस्तेमाल किया जाता है।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और English में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।